हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल दीकी फ्रेंट्स आज हम फिर से एक मैकरम में आपको डोर मिट बनाना सिखाएंगे जिसके लिए दीकी फ्रेंट्स सिर्फ मैंने 8 फंदे डाले और आप जैसे की 40 फंदे का बनाना चाहते हैं तो आप उसमें 20 फंदे ही डाले क्योंकि पहली रो में ही यहां फें फंदे बढ़ जाएंगे तो और अगर आप 40 से कम में बनाना चाहते हैं अगर 30 का बनाना चाहते तो आप 15 फंदे डाले उसके ठीक आदे फंदे ही डाले तो देखिए हम जिस तरह से इसको बनाएंगे सबसे पहली रो हम उल्टी बना लेंगे हम सिर्फ आपको छोटा बता रहे हैं देखिए फ्रेंट्स पहली रो मैंने उल्टी बना ली अब हम पहला फंदा उतार लेंगे दागा आगे लाएंगे देखिए इस तरह से और यहां पे फ्रेंट्स देखिए दो का एक सुरी दो का एक नहीं यहां पे हम एक फंदे में इस तरह से जाली बनाएंगे इस तरह से फिर दागा आगे लाएंगे फिर जाली बनाएंगे फिर दागा आगे लाएंगे और फिर जाली बनाएंगे फिर दागा आगे लाएंगे फिर जाली बनाएंगे फिर दागा आगे लाएंगे जाली बनाएंगे यह देखे इस तरह से मेरे 2, 4, 6, 8, 10, 14, 14 और 16 16 फंदे हो गए तो अब देखिए यहां से उल्टी रो हम उल्टी बनाएंगे यह उल्टी रो में हमें कुछ नहीं करना है देखिए अब हम उल्टे उल्टे सारे जाली के फंदे भी उल्टे बनाएंगे और वैसे भी सब हम उल्टे बना लेंगे अब देखिए पहला फंदा फिर से उतारेंगे दागा आगे लाएंगे अब हमें कोई फंदा बढाना नहीं है यहां दो का एक करके और इससे जाली बनाएंगे देखिए ताकि फंदे कम भी नहीं होंगे और डिजाइन भी बनती जाएगी देखिए फिर दागा आगे लाएंगे दो का एक करेंगे और जाली बनाते जाएंगे ताकि फंदे कम नहीं हों देखिए इस तरह से हर फंदे में हमें इसी तरह से बनाना है और फ्रेंट्स देखिए लाश्ट के हम दो फंदे छोड़ देंगे यहीं पर और यहीं से पलटके और उल्टे फंदे हम बनाएंगे अब हमें दो दो फंदे करके छोड़ने हैं गोलाई लाने के लिए इसकी तो देखिए उल्टे फंदे मैं ने इसके बुल लिए अब फिर से देखिए फ्रेंट से यहीं से एक फंदा हुता दागा आगे लाएंगे दो का एक करेंगे और आगे से ये जाली बनाएंगे पंदे कम नहीं होंगे और जाली भी बनती जाएगी और डिजाइन भी देखिए इस तरह से फिर आगे लाएंगे दो का एक करेंगे फिर आगे लाएंगे इसको फिर दो का एक करेंगे और दागे को फिर आगे लाएंगे और यहां दो का एक फिर से करेंगे अब दीकिए फ्रेंस पहले मैंने दो फंदे चोड़े थे एफ दो Milliarden और छोड़ देंगे यहीं से फिर पलट लेंगे और बाकि के सारे फंदे हम उल्टे बना लेंगे देखिए फ्रंट से इस तरह से डिजाइन बनती जाएगी और देखिए पहला फंदा फिर से और अब दिखिए यहीं से फिर दोका एक करेंगे जाली बनाएंगे और दो दो फंदे हम छोड़ते हैं हर बार तो दिखिए जब हमारे दो फंदे लास्ट में रह जाएंगे उसके बार आपको दिखाएंगे तब तक हम दो दो फंदे दर से छोड़ देंगे चार फंदे हम छोड़ चुकी हैं बाकी की हम दो दो फंदे और छोड़ देंगे उसके बाद आगे आपको दिखाते हैं तो हम दूसरा कलर लगाएंगे आगे वाली रो में तो दीखिए सारे पंदे पहले हम उल्टे-उल्टे बुन देंगे यह देखिए इस तरह से कली बनी हुई है और अब देखिए उल्टे तरफ से हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे तो देखिए फ्रांट्स उल्टे तरफ से हम इसमें दूसरा कलर लगा रहा है सारे पंदे हम फिल से उल्टे-उल्टे बना लेंगे देखिए यहां तक एक तली बनने के बाद अब देखिए फ्रांट्स कर से हम पहला पंदा इस तरह से बुन लेंगे उसके बाद धागा आगे लाएंगे अब दो का एक करेंगे वही डिजाइन हम है फिर से यहीं बनानी है देखिए फिर आगे दागा लाएंगे फिर दो का एक करेंगे फिर दागा आगे लाएंगे दो का एक करेंगे यानि कि जाली तो बनती जाएगी और रिजाइन भी इसमें बखती जाएगी तो देखिए जिस तरह से मैंने इस कली को बनाया उसी तरह से पापी किसकी कली बना चुटे जो हम शोरी जो जड़ा आजानी है